Blender में नॉइस रिमूव करने की एक टेक्निक हमने पहले ही देख ली है। अभी हम एक दूसरी टेक्निक चेक करेंगे, जिसके अंदर नॉइस रिड्यूस करना और भी आसान है और फास्टर है। पहली टेक्निक में हम यहाँ पे इसको साइकिल में कन्वर्ट कर देते थे और यहाँ पे व्यूपोर्ट डिस्प्ले में बॉटम में जाके डी का ऑप्शन था, सिर्फ़ वहाँ पे क्लिक करके डी नॉइस कर देते थे। पर अभी जो हम करने वाले हैं वो एक थोड़ी सी अलग टेक्निक है। यहाँ पे डी ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और यहाँ पे जो डी नॉइसिंग का ऑप्शन है, डी नॉइसिंग डेटा, उसका यूज़ करके हम डी नॉइसिंग करेंगे। सबसे पहले एक सीन प्रिपेयर कर लेते हैं। क्यूब को डिलीट कर देंगे, शिफ्ट ए से प्लेन ऐड करेंगे, साइज़ अपने मुताबिक बड़ी कर लेंगे, एक मंकी ऐड कर लेंगे शिफ्ट ए प्रेस करके, मंकी को थोड़ा सा लाइन अप कर लेंगे, थोड़ा ऊपर लेके हल्का सा रोटेट कर देंगे। हमारा एक बढ़िया सा सीन बन गया है। अभी इस सीन में अगर हम रेंडर में जाके देखेंगे तो इस टाइप का कुछ सीन दिखेगा। ये काफी नॉइसी है, इसको हम और नॉइसी बना देते हैं। किस तरह से, यहाँ पे इसका सैंपल रेट मिलता है। जब हम रेंडर प्रॉपर्टीज में जाएँगे तो रेंडर प्रॉपर्टीज में यहाँ पे रेंडर सैंपल है, तो यहाँ पे 128 है, उसको 32 कर देंगे ताकि ये थोड़ा और नॉइसी हो जाए और हमें इफेक्ट अच्छे से देखने को मिले। अभी इसका रेंडर देखेंगे तो काफी नॉइसी हो गया है। अभी यहाँ पे इसका रेंडर कर लेंगे। यहाँ पे रेंडर का ऑप्शन है रेंडर इमेज, उस पर क्लिक करते ही हमें रेंडर मिल जाएगा। ये बहुत ही फास्ट है। हमने सैंपल रेट जैसे ही कम कर दिया, करीब 10 सेकंड से पहले ये हमें मिल गया। अभी इसको डाउन कर देंगे। यहाँ पे ऊपर की साइड पे एक प्लस का सिंबल ले लेंगे जिसमें हम कंपोजिटर में जा पाए। यहाँ पे यहाँ पे कंपोजिटर ऑन कर देंगे, एन प्रेस करके इसको मैक्सिमाइज कर देंगे और यूज नोड्स पे जाएँगे। उसके बाद बैकड्रॉप भी ऑन कर देंगे। अभी यहाँ पे हम देख सकते हैं सिर्फ अपने पास इमेज अल्फा डेप्थ तीन ही डेटा है। तो हम यहाँ पे हमने जो, जो पहले डी नॉइसर देखा था उस डी नॉइसिंग डेटा को ऑन कर देंगे। ऑन करते ही देख सकते हैं काफी डी नॉइसिंग डेटा आ गए हमारे पास। अभी इसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट प्रेस करके इस पे लेफ्ट क्लिक करेंगे। लेफ्ट क्लिक करते ही अपने पास व्यूअर मेनू आ गया।
व्यूअर मेनू को थोड़ा सा एडजस्ट कर देंगे साइड बाय साइड, इसको थोड़ा कंपोजिटर को ऊपर ले लेंगे। अभी हमें इसमें डी नॉइसर ऐड करना है। डी नॉइसर ऐड करने के लिए शिफ्ट ए प्रेस करेंगे। ए प्रेस करते ही अपने पास जो मेनू है उसमें डी नॉइसर टाइप करेंगे। यहाँ पे डी नॉइसिंग ऑब्जेक्ट अपने पास मिल गया है। यहाँ पे क्लिक करते ही डी नॉइसिंग ऑब्जेक्ट आ गए। इनको हम व्यूअर और जो अपना रेंडर लेयर है उसके बीच में रख देंगे। उसमें बीच में रखते ही उसने यहाँ पे रेंडर लेना स्टार्ट कर दिया और अपना पीछे का इमेज हम देख सकते हैं काफी डी नॉइस हो गया है। अभी इसको कनेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे नॉर्मल है उसको नॉर्मल के साथ कनेक्ट कर देंगे। फिर ये अपना डीनॉइसिंग डेप्थ है उसको डीनॉइसिंग डेप्थ के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। अभी हमारा आउटपुट हम देखेंगे तो पीछे की साइड हमें दिख रहा है पूरा का पूरा कितना डीनॉइस हो गया है और वो भी विदाउट कुछ किए। तो ये अपना बहुत ही बढ़िया एक टेक्निक है डेटा को डीनॉइस करने के लिए यहाँ पे। तो इस तरह से हम किसी भी डेटा को और Animation को डीनॉइस कर सकते हैं। यहाँ पीछे की साइड हम देख सकते हैं पूरा पूरा मंकी कितना बढ़िया से दिख रहा है और उसका डीनॉइसिंग हो गया है। यहाँ पे कहीं पे भी हमें नॉइस नहीं दिख रहा है। अगर हम इसे मैक्सिमाइज करके देखना चाहते तो यहाँ ऊपर क्लिक करके मैक्सिमाइज एरिया इस पे क्लिक करते हमें मैक्सिमाइज एरिया दिखेगा। तो यहाँ पे हम पीछे की साइड पूरा का पूरा एरिया देख सकते हैं। आपको कहीं पे भी नॉइस नहीं दिख रहा है, पूरा का पूरा डी नॉइस हो गया और बहुत ही फास्ट है और बहुत एक्यूरेट है। तो इस डी नॉइसिंग का भी हम यूज करेंगे।